हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो कर्मचारियों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है। सरकार ने एक नए भत्ते पर जो है आगे आने वाले दिनों में उस पर जो है मुहर लग सकती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो है, पूरा वीडियो को लास्ट से देखिएगा। वित्त मंत्रालय के पास से बड़ी खबर आग, आगे आ सकती है। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को ज़रूर हिट करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को कंटिन्यू इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। बेसिकली खबर आ रही है भारतीय रेल के कर्मचारियों के लिए, उन्हें जल्दी ही बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है। रेलवे द्वारा नाइट ड्यूटी अलाउंसेस के नियमों में बदलाव के बाद जिनकी बेसिक तैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये है, उनके रेलवे कर्मचारियों को जो है एनडीए यानी नाइट ड्यूटी अलाउंसेस नहीं मिल रहा है। लेकिन अब खबर आ रही है कि सरकारी कर्मचारियों को नाइट ड्यूटी अलाउंसेस जल्द मिलना शुरू हो सकता है, ऐसी मीडिया में खबरें आ रही हैं। और मीडिया में जो खबरें आ रही है उनकी माने तो यह मामला वित्त मंत्रालय के पास विचाराधीन है, यानी फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास में। रेल मंत्रालय की तरफ से इस मुद्दे का जल्द हल निकालने की सिफारिश की गई है, गुजारिश की गई है। सूत्रों के अनुसार जल्द इस पर सकारात्मक यानी पॉजिटिव फैसला लिया जा सकता है। दरअसल रेलवे मंत्रालय के पूर्व एक बड़े फैसले के बाद जिन रेलवे कर्मचारियों की बेसिक सैलरी तैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये से ज़्यादा है, उन्हें नाइट ड्यूटी अलाउंसेस देना बंद कर दिया गया था। रेलवे के इस फैसले से करीब तीन लाख से अधिक रेल कर्मचारी प्रत्यक्ष तौर पर या इनडायरेक्टली जो है प्रभावित हुए थे। रात्रि भत्ता आवश्यक ट्रेन चलाने वाले ड्राइवरों, उनका संचालन करने वालों और मेंटेनेंस आदि स्टाफ को दिया जाता है। इस आदेश के बाद तैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये बेसिक सैलरी से ऊपर वाले रेल कर्मचारियों के हितों को ध्यान में रखते हुए रेल संगठनों ने इसे बहाली को लेकर पुरजोर मांग भी उठाई थी। रेलवे बोर्ड के सचिव ने हाल में ही एक पत्र में कहा था कि रेल मंत्रालय की तरफ से इसे पहले ही इस मुद्दे को उठाया गया है और इससे वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग के पास सहमति के लिए बोर्ड के दिनांक नौ नौ दो हज़ार इक्कीस और तेईस नवंबर 2021 के कार्यालय ज्ञापन के माध्यम से भेज दिया गया है। सचिव की तरफ से बताया गया है कि व्यय विभाग ने दिनांक 16 दिसंबर 2021 के कार्यालय ज्ञापन की प्रति कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग को भी भेज दी है और यह भी बताया गया है कि इस मुद्दे पर डीओपीटी को एक रेफरेंस भी दिया गया है और डीओपीटी से जवाब का भी इंतजार है। आपको ये बता दें कि हाल में ही रेल मंत्रालय ने मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर द्वारा प्रदान की गई स्थिति में इस मामले में शीघ्र समाधान के लिए बीते 4 जनवरी 2022 को department of personnel and training यानी डीओपीटी को लेटर लिखकर भेजकर अनुरोध किया है। हालांकि सूत्रों के मुताबिक जल्द इस बारे में फैसला लिया जा सकता है और नाइट ड्यूटी अलाउंसेस यानी एनडीए जारी करने को आदेश भी जारी हो सकता है। एक उच्च पदस्थ आधिकारिक सूत्र ने बताया कि इस मामले को लेकर रेलवे कर्मचारियों और उनके संगठनों का मंत्रालय पर जो है पर रिक्वेस्ट की जा रही है। लिहाजा रेलवे बोर्ड वित्त मंत्रालय से इस पर जल्द फैसला ले सकता है और इसके संबंध में जल्दी एक जो है सकारात्मक आदेश जारी हो सकता है। तो ये कर्मचारियों के लिए नाइट ड्यूटी अलाउंस से रिलेटेड बड़ी खुशखबरी है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा, शेयर सभी के साथ करेगा। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.